तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बता रहा हूँ GTA 5 के वारे में जो हमारे Android वर्जन में है Play Store में है तो जैसे कि हमारे फॉन में Play Store open है तो इसमें मैं लिखता हूँ GTA 5 जैसे कि मैंने यहाँ पर GTA 5 मैंने टाइप कर दिया है तो इसको करता हूँ मैं सर्च सामने कुछ इस तरगे की डिस्प्ले आयाती है और यहाँ पर लिखा हूँ आइंस्टॉल कुछ लोग इसे को GTA 5 समझ के डाउन्लोड कर लेते हैं और उनको क्या देखने को मिलता है फिर ये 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 भाई ये दा मैनूल है कोई GTA 5 नहीं ओफिसल अब मैं आपको बताता हूँ GTA 5 के बारे में और ये कब आ रहा है Android phone में मतलग Play Store के अंदर पूरी आपको मैं डिटेल दूँगा इस वीडियो को बिल्कुल भी skip मत करना step to step आपको मैं बताऊंगा तो जैसकि ये हमारा GTA 5 है जो हमारा PC के लिए बना हुआ है इतना ज्यादा compress किया जाएगा अस गेम को समझे रहे होना इस बारी बात को कुछ ज्यादी इसको compress करा जाएगा तब जाके हमारे Android phone में suitable होगा और तब जाके हमारे Play Store में आएगा इस बात को समझे पहले और अब हम बात करते हैं कि यह Play Store में क्यों नहीं आ रहा सबसे पहली बात तो यह है ठीक है यह Play Store में इसले नहीं आ रहा जो Rockstar है वो अभी GTA 6 को लेकर अभी serious है ना कि GTA 5 Mobile को लेकर तो अभी जब यह GTA 6 का जो काम चल रहा है जब वो पूरा हो जाएगा जब हमारी GTA 6 जब launch हो जाएगा तब क्या किया जाएगा सबसे पहले बात तो GTA 4 को launch किया जाएगा ठीक है क्योंकि GTA 4 के बाद ही GTA 5 आएगा इस बारी बात पर थोड़ा ध्यान दीजिए GTA 4 को पहले किया जाएगा फिर GTA 5 को किया जाएगा ना कि पहले ही GTA 5 को हमारे Android फॉर्म में लाए जाएगा इस बात को समझीए ठीक है तो अगर आप GTA lovers हो तो अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक कर लीजिए और दोस्तों को साथ जरूर से कर लीजिए पाक कि आपके दोस्तों को भी मालूम पढ़ जाए कि ये प्ले स्टोर में कब आ रहा है कैसे आएगा और किस के बाद आएगा मतरब GTA 6 के बाद आएगा और GTA 4 मोबाइल के बाद ठीक है आई होप सो ये जानकर ये आपको बहुत यूसफुल लगी होगी यूसफुल लगी हो तो एक लाइक कर लीजिए दोस्तों को सेर कर लीजिए तो मिलते हैं फिर अनदर वीडियो के अंदर तब तके बाए और टेक केर जाहिंद बंदे मात रहूं